History and development of homoeopathy के पार्ट वन में हमने देखा कि कैसे 1810 में homeopathy का इंट्रोडक्शन होता है India में और पूरे ही नाइनटीन सेंचुरी की जर्नी हमने हमारे पिछले वीडियो में देखी। आइए जानते हैं ट्वेंटी सेंचुरी में कैसे homeopathy को गवर्नमेंट कैसे रिकॉग्नाइज करती है। तो आप देख सकते हो स्क्रीन पर क्या लिखा है, bogus institution and bogus homeopathic degrees. यहां तक हम पहुंचे थे कि जब नाइनटीन सेंचुरी के एंड में homeopathy अपने पीक तक आता है तब बोगस इंस्टीट्यूट्स बनते हैं, बोगस होम्योपैथिक डिग्रीज दी जाती है। तो इन सबको काउंटर करने के लिए कलकत्ता के, बंगाल के एमिनेंट होम्योपैथ्स ये दायित्व अपने कंधे पर लेते हैं और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के पास जाते हैं ब्रिटिश रिजिम के अंडर कि आप homeopathy को रिकॉग्नाइज करो सेंट्रल लेवल पर। So recognition of homeopathy by government. 1937 में ब्रिटिश रिजिम के अंडर ही वो सारे ही एमिनेंट पर्सनैलिटी, सारे ही eminent homeopaths member of parliament के पास जाते हैं और उसके बाद homeopathy related first resolution pass होता है। So the first resolution on homeopathy moved by Doctor Ghiyas Uddin was later adopted by the Bengal Legislative Assembly. Bengal Legislative Assembly इस फर्स्ट रिजोल्यूशन की मान्यता करती है। इसके बाद अगर आप देखोगे तो इन 1943 में the Bengal provincial government accorded official status to the homeopathy. Homeopathy को ऑफिशियल status देती है और किसका गठन करती है? General Council of Homeopathy and State Faculty of Homeopathy का गठन करती है बंगाल में। तो ये कब हुआ था? 1943 में। उसके बाद अगर आप देखोगे एक साल बाद All India Institute of Homeopathy का गठन होता है, जिसका हेडक्वार्टर दिल्ली में होता है, जिसके फाउंडिंग मेंबर्स थे doctor A N Mukherjee, doctor Diwan Jaichand, doctor Dayashankar Agastya, doctor J B Srivastava, doctor S P Asthana and doctor K G Saxena. Doctor K G Saxena ही इसके पहले जनरल सेक्रेटरी थे। तो ये कौन से ईयर में था? 1944। यह है डॉक्टर के जी सक्सेना जो कि पहले जनरल सेक्रेटरी थे All India Institute of Homeopathy के। उसके बाद अगर आप देखोगे तो इन 1948 एंड 49 में क्या इंसिडेंट्स होते हैं, क्या इवेंट्स होते हैं। सबसे पहले इन 1948 रिजोल्यूशन पास होता है। कौन पास करते हैं? श्री सतीश चंद्र समंता। श्री सतीश चंद्र समंता जो कि एक एमपी थे वेस्ट बंगाल से, वो रेजोल्यूशन पास करते हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट को बोलते हैं कि homeopathy को आपको रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा, जिसके वजह से द homeopathic enquiry committee का गठन होता है और ये कमिटी अपने एक साल के अंदर अपनी रिपोर्ट देती है और रिपोर्ट में क्या बताती है कि central council of homeopathic medicine का गठन होना चाहिए। सो 48 में रेजोल्यूशन पास होता है और कमिटी बनती है और कमिटी 49 में, 1949 में अपना रिपोर्ट दे देती है। उसके बाद इन 1952 टू 1954 राजकुमारी अमृत कौर, राजकुमारी अमृत कौर स्वतंत्र भारत की पहली स्वास्थ्य मंत्री थी, इंडिपेंडेंस india की पहली हेल्थ मिनिस्टर थी राजकुमारी अमृत कौर। राजकुमारी अमृत कौर की के अंडर ही ad hoc committee on homeopathic बनती है, जिसका नाम 1954 में बदल के homeopathic एडवाइजरी कमिटी रख दिया जाता है। यही homeopathic एडवाइजरी कमिटी थी जो कि आगे, जो कि homeopathic practice हो, एजुकेशन हो, उस रिलेटेड कमेंट करती थी या उस रिलेटेड सरकार को निर्देश देती थी कि इस प्रकार से हमें चलना है। उसके बाद अगर देखेंगे तो 1962 में एक बड़ा चीज हुआ था, वो हुआ था the homeopathic Indian homeopathic pharmacopoeia committee का गठन हुआ था, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंडर ही आते थे और इसके पहले चेयरमैन थे डॉक्टर बी के सरकार। इसके बाद अगर आप देखोगे तो बहुत ही कश्मकश हुआ और वो एमिनेंट बंगाल के जो homeopathic पर्सनैलिटी थे वो जीत गए और homeopathic सेंट्रल काउंसिल बिल को पास किया गया था संसद में। यह बिल राष्ट्रपति के सिग्नेचर के बाद homeopathic सेंट्रल काउंसिल एक्ट बना 1973 में और उसके एक साल बाद गैजेट नोटिफिकेशन के through central council of homeopathy CCH का गठन हुआ। और इसी बॉडी के अंडर था कि ये बॉडी निर्धारित करेगी कि कैसे प्रैक्टिस होगा, कैसा एजुकेशन होना चाहिए, रिसर्च के लिए अभी तक कोई कमिटी बनी नहीं थी। सो CCH central council of homeopathy का गठन हुआ था 1974 में। अगर आप देखोगे यहां पे ये इमेज है इनॉग्रेशन सेरेमनी की। उसी इनॉग्रेशन सेरेमनी में डॉक्टर करण सिंह थे, कि उस समय के यूनियन मिनिस्टर थे for health and family planning, वो भी इस इनॉग्रेशन सेरेमनी में थे इन 1974 inauguration the central council of homeopathy CCH। ये थे डॉक्टर करण सिंह।
1975 में दो बड़े इंस्टीट्यूट होम्योपैथिक रिलेटेड ओपन हुए थे। सबसे पहला institute HPL homeopathic pharmacopoeia laboratory का उद्घाटन हुआ था गाजियाबाद, उत्तर प्रदेश में। और उसी साल 1975 में the eminent institute National Institute of Homeopathy NIH Kolkata जिसे बोलते हैं पहले, उसका नाम था Calcutta. So National Institute of Homeopathic established in Kolkata, West Bengal में। तो 1975 में ये homeopathy के दो प्रोमिनेंट इंस्टीट्यूट्स ओपन हुए थे। उसके बाद तीन साल के बाद ही जब सरकार को लगा कि होम्योपैथिक में भी रिसर्च को बढ़ावा देना है, तब CCRH, the Central Council for Research in Homeopathy का गठन हुआ था। कब हुआ था, कौन सा ईयर, ये याद रखना है, 1978। उसके बाद 1995 में एक डिपार्टमेंट बना, department of Indian system of medicine, जिसके अंडर आयुर्वेदा, यूनानी, सिद्धा, योगा ये चारों आते हैं, and homeopathic and H, I S M and H created in the ministry of health and family welfare. इसके लिए अभी तक कोई अलग मिनिस्ट्री नहीं थी। So health and family planning के मिनिस्ट्री के अंडर ही ये डिपार्टमेंट बनाया गया। कब? 1995 में। और इसी डिपार्टमेंट का नाम चेंज किया डिपार्टमेंट ऑफ आयुष में 2003 में। 2003 में इसी डिपार्टमेंट का नाम, अभी तक मिनिस्ट्री नहीं बनी है। तो ये डिपार्टमेंट किसकी, कौन से मिनिस्ट्री के अंडर आता है? Ministry of health and family welfare के अंडर आएगा, जिसका नाम से बदल दिया डिपार्टमेंट ऑफ आयुष इन 2003। इसके बाद देखोगे इन 2014 मिनिस्ट्री ऑफ आयुष का गठन किया गया था। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के गाइडेंस के अंडर मिनिस्ट्री ऑफ आयुष बनी, जिसके पहले मिनिस्टर ऑफ स्टेट थे, इंडिपेंडेंट चार्ज जिन्होंने लिया था, वो डॉक्टर श्रीपाद यसो नायक जी थे। उसके बाद अगर देखिए कि रीसेंट टाइम में, तो रीसेंट टाइम में सीसीएच नहीं है। रीसेंट टाइम में सीसीएच को डिसॉल्व कर दिया गया है और किसका गठन किया है? National commission for homeopathy. National commission for homeopathic act 2021 लाके सीसीएच को डिसॉल्व किया और एनसीएच को बना दिया। एनसीएच अभी प्रैक्टिस हो, एजुकेशन हो, रिलेटेड टू homeopathy को रूल करती है। तो हमने पूरा ही नाइनटीन सेंचुरी या ट्वेंटी सेंचुरी को कंप्लीट किया और कैसे होम्योपैथिक india में एंटर हुई और अभी तक ग्रो करती जा रही है। Thank you.